Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है सपना कुशवाहा। आज का हमारा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेख Why Kashmir and Ladakh are without snow this winter, its implications के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के भूगोल खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। कश्मीर की घाटी अक्सर दो वजहों से चर्चा में रहती है, एक अपनी खूबसूरत बर्फ से ढकी वादियों की वजह से और दूसरा आतंकी घटनाओं को लेकर। लेकिन बीते कुछ समय से कश्मीर घाटी इन दोनों ही कारणों से चर्चा में नहीं है, बल्कि अपनी खूबसूरती और बर्फबारी के लिए मशहूर यह घाटी इस साल सूखी सर्दियों से गुजर रही है। मतलब ये है कि इस साल एक बार भी यहाँ अच्छे से बर्फबारी नहीं हुई है और इस वजह से यहाँ आने वाले पर्यटक भी निराश हुए हैं। दरअसल कश्मीर घाटी में स्थित गुलमर्ग सर्दियों में पर्यटकों से गुलजार रहता है और गुलमर्ग का हिमपात पर्यटकों के बीच विशेष आकर्षण का केंद्र है। लेकिन इस साल हिमपात न होने की वजह से पर्यटकों की संख्या में काफी कमी हुई है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार इस साल पर्यटकों की संख्या में पिछले वर्ष की तुलना में 60% की कमी आई है। इसी के चलते यहाँ का पर्यटन उद्योग भी मंदा पड़ गया है। लेकिन ये मुद्दा सिर्फ पर्यटन उद्योग या इन बर्फीली घाटियों की खूबसूरती का नहीं है, बल्कि चिंता इस बात की है कि किसी क्षेत्र में मौसमी घटनाओं में होने वाला परिवर्तन किस प्रकार विभिन्न घटनाओं पर व्यापक प्रभाव डालता है। तो आज के इस आर्टिकल में हम कम बर्फबारी से होने वाले दुष्प्रभावों और इससे जुड़े अन्य पहलुओं पर चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये जानते हैं कि हिमपात के कम होने की वजह क्या है। दरअसल जम्मू कश्मीर और लद्दाख में मुख्यतः शीतकालीन वर्षा होती है। ये वर्षा हिमपात अथवा बर्फबारी के रूप में होती है। आमतौर पर इस क्षेत्र में पहली बर्फबारी दिसंबर माह में होती है और फिर जनवरी तक यह क्रम चलता रहता है। हालांकि ये लगातार नहीं होती है, लेकिन इस साल सर्दियों के मौसम में यह क्षेत्र ज्यादातर सूखा रहा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी के आंकड़ों से पता चला है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख में दिसंबर में 80% और जनवरी में 100% कम बर्फबारी देखी गई है। मतलब ये है कि इस साल दिसंबर और जनवरी में इन क्षेत्रों में बिल्कुल भी बर्फबारी नहीं हुई है। हालांकि ये गिरावट अचानक नहीं हुई है, बल्कि बीते कुछ वर्षों में क्रमिक तौर पर इस क्षेत्र में होने वाले हिमपात में कमी देखी जा रही है।
मौसम वैज्ञानिक बर्फबारी की इस घटती प्रवृत्ति के लिए पश्चिमी विक्षोभ की घटनाओं में गिरावट और तापमान में होने वाली वृद्धि को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, जिसमें जलवायु परिवर्तन की भूमिका भी शामिल है। वैज्ञानिकों का कहना है कि पूर्वी प्रशांत महासागर में प्रचलित अल नीनो घटना इस वर्ष कम हिमपात के लिए अतिरिक्त कारक हो सकती है। गौरतलब है कि हिमालय क्षेत्र में शीतकालीन वर्षा मुख्यतः पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। पश्चिमी विक्षोभ पूर्व की ओर बढ़ने वाली बड़ी वर्षावाहक पवन प्रणालियाँ होती हैं, जो अफगानिस्तान और ईरान से परे उत्पन्न होती हैं। ये पवन प्रणाली भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर से नमी उठाती हैं और पश्चिमी हिमालयन प्रदेशों में बर्फबारी के रूप में वर्षा करती है। पश्चिमी विक्षोभ सर्दियों के महीनों में उत्तर और उत्तर पश्चिम भारत में वर्षा का प्राथमिक स्रोत है। आमतौर पर सर्दियों के दौरान हर महीने औसतन चार से छह पश्चिमी विक्षोभ की घटनाएँ होती हैं, लेकिन इस साल दिसंबर में एक कमजोर पश्चिमी विक्षोभ की घटना हुई थी, जिससे कोई बारिश नहीं हुई थी। और इस माह भी इसी तरह की एक और घटना हुई, जिससे नाममात्र की बर्फबारी देखने को मिली। वैज्ञानिकों का कहना है कि बीते कुछ वर्षों में मजबूत पश्चिमी विक्षोभ की औसत आवृत्ति में तिरालीस प्रतिशत तक गिरावट आई है। इसके अतिरिक्त अल नीनो को भी इसकी वजह बताया जा रहा है। दरअसल पिछले एक दशक में कई साल रहे हैं जब जम्मू कश्मीर में सर्दियाँ अपेक्षाकृत शुष्क रही हैं और बहुत कम बर्फबारी हुई है। आईएमडी की श्रीनगर केंद्र के प्रमुख का कहना है कि इस सर्दी में अल नीनो के कारण स्थिति गंभीर हो सकती है, क्योंकि पिछले कुछ महीनों से अल नीनो बना हुआ है और आने वाले महीनों में भी बना रहेगा। बता दें कि अल नीनो एक आवधिक जलवायु घटना है, जिससे मध्य और पूर्वी गोलार्ध में उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर के पानी के तापमान में परिवर्तन आता है। इसके तहत उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर के एक विस्तृत क्षेत्र में सतही जल तीन से सात वर्षों तक की सामान्य अवधि के सापेक्ष कहीं भी एक डिग्री सेल्सियस से तीन डिग्री सेल्सियस तक गर्म या ठंडा होता है। हालाँकि हिमालयी प्रदेश में मौसम में हुआ ये परिवर्तन सिर्फ अल नीनो के प्रभाव के कारण नहीं है, बल्कि बढ़ रहे प्रदूषण और Global Warming के प्रभाव से धरती के हर हिस्से पर तापमान में वृद्धि हुई है, जिसका असर हमें दुनिया भर में जलवायु परिवर्तन और मौसमी आपदाओं के रूप में देखने को मिल रहा है। मौसम बहुत सारी घटनाओं पर अपना प्रभाव डालते हैं, इसलिए वजह चाहे कुछ भी हो, लेकिन मौसम में हुआ छोटा सा भी परिवर्तन देश दुनिया में कई तरह की समस्याओं को जन्म देने का काम करता है।
तो आइए जानते हैं कि इन शुष्क सर्दियों का दीर्घकालिक प्रभाव क्या होगा। घाटी में बर्फबारी का महत्व महज पर्यटक आकर्षण नहीं, बल्कि उससे कहीं अधिक है। घाटी क्षेत्र में बर्फबारी स्थानीय जलवायु, शीतकालीन फसलों एवं बागवानी, नदियों में पानी की उपलब्धता और स्थानीय अर्थव्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण है। हिमालयी क्षेत्र में कम बर्फबारी के अल्पकालिक और दीर्घकालिक दोनों तरह के प्रभाव होते हैं। दीर्घकालिक प्रभावों में कम पनबिजली का उत्पादन, ग्लेशियर पिघलने की दर में वृद्धि और पेयजल आपूर्ति पर प्रतिकूल प्रभाव शामिल है, क्योंकि कम बर्फबारी की वजह से भूजल का बहुत कम पुनर्भरण होता है। अगर अल्पावधिक प्रभावों की बात की जाए तो शुष्क मौसम के परिणाम स्वरूप जंगल की आग में वृद्धि, कृषि सूखा और फसल उत्पादन में गिरावट हो सकती है। इसके अलावा सर्दियों की बर्फ हिमालय क्षेत्र की मिट्टी में स्थिर नमी का एक स्रोत है, जो सर्दियों की फसलों, विशेष रूप से बागवानी के लिए महत्वपूर्ण है। बर्फबारी के अभाव में स्थानीय अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण घटक सेब या केसर की पैदावार बुरी तरह प्रभावित होती है। हालाँकि कश्मीर घाटी के लिए हिमपात का महत्व तो है ही, साथ ही इससे संपूर्ण उत्तर भारत की जलवायु भी प्रभावित होती है। जब हिमालयी क्षेत्र में बर्फबारी कम होती है तो उत्तर और मध्य भारत में शीत ऋतु की अवधि कम हो जाती है, जिससे कृषि समेत मौसम संबंधी सभी गतिविधियां प्रभावित हो जाती हैं। तो चलिए अब देखते हैं इसके निष्कर्ष को। निष्कर्ष के तौर पर यह कहा जा सकता है कि मौसम में आ रहे परिवर्तन हमें धीरे-धीरे जलवायु परिवर्तन के करीब लेकर जा रहा है। गर्मियों की बढ़ती और सर्दियों की घटती अवधि Global Warming का ही परिणाम है। इसलिए वैश्विक स्तर पर प्रदूषण और Global Warming को कम करने का प्रयास किया जाना चाहिए। हालाँकि सिर्फ Global Warming को इन शुष्क सर्दियों और अन्य मौसम संबंधी परिवर्तनों के लिए जिम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता, लेकिन फिर भी इन परिवर्तनों का मूल कारण तो Global Warming ही है, क्योंकि बाकी सभी कारण तो पहले भी मौजूद थे, लेकिन किसी भी क्षेत्र की जलवायु में इतना परिवर्तन कभी नहीं आया। और अगर इस जलवायु परिवर्तन को उचित उपायों द्वारा नियंत्रित नहीं किया गया तो इसके गंभीर दुष्परिणाम होंगे। जैसे कहीं ग्लेशियर पिघलने से बाढ़ आएगी तो कहीं बारिश की कमी से नदियों में पानी की कमी हो जाएगी। इसलिए दुनिया को सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए तेजी से अपने कदम बढ़ाने चाहिए। तो चलिए नोट करते हैं आज के सवाल को। हिमालयी प्रदेश में शुष्क सर्दियां देश में सूखे की बड़ी वजह बन सकती हैं। इस कथन की कारण सहित स्पष्ट व्याख्या कीजिए। तो व्यूवर्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में किसी और टॉपिक के साथ। शुक्रिया।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।